गुड मॉर्निंग बच्चों, welcome to my channel. बेटा आज हम करेंगे क्लास टेंथ की गणित की worksheet, worksheet नंबर 55 जो कि 13 नवंबर की है। चलिए आज हम करेंगे समतल आकृतियों के संयोजन पर आधारित प्रश्न, जो हमने आज तक आकृतियाँ पढ़ी हैं उन सबका मिक्सअप क्वेश्चंस। ठीक है, एग्जाम्पल ही है आज और कुछ नहीं है। चलिए एक एग्जाम्पल दिया हुआ है कि ट्रायंगल बना है, ए बी सी त्रिभुज है। आपको जो ये पर्पल कलर का शेड हो रहा है, बैंगनी कलर का, इसका एरिया निकालना है। कैसे निकालेंगे? अगर मैं पूरे त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालती हूँ और उसमें से ये तीन त्रिज्यखंड के क्षेत्रफल को माइनस कर देती हूँ तो मुझे ये मिल जाएगा। तो बहुत ईजी है। त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है बेटे? हाफ इंटू आधार गुणा ऊंचाई। ठीक है, तो एक बटे दो अड़तालीस गुणा बीस हो गया। और तीन त्रिज्यखंड, त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल होता है theta upon three sixty into pi r square. आप यहाँ पे तीन है तो आप थ्री लिख दीजिएगा, ठीक है, क्योंकि तीन त्रिज्यखंड का निकालना है। इन्होंने theta one theta two theta three लिख दिया, इसको आप जब ऐड करोगे तो थ्री थीटा आ जाएगा। ठीक है, तो आपका यहाँ से आंसर आ जाएगा। सेकंड एग्जाम्पल देखते हैं। सेकंड दिया है छायांकित भाग है, इसका क्षेत्रफल निकालना है। बहुत ईजी है। मैं इस वृत्त का क्षेत्रफल निकालूं और इस त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालूं और इन दोनों को जोड़ दूं तो मेरे पास छायांकित भाग निकल जाएगा। लेकिन एक प्रॉब्लम है कि ये वाला जो हिस्सा है बेटा वो वृत्त में भी आ रहा है और त्रिभुज में भी आ रहा है, तो इससे तो हम एक ही जगह जोड़ सकते हैं, दोनों जगह तो नहीं जोड़ सकते। तो हम क्या करेंगे, एक बार हम त्रिज्यखंड के क्षेत्रफल को माइनस कर देंगे क्योंकि त्रिज्यखंड बन रहा है। ठीक है, छायांकित भाग का क्षेत्रफल वृत्त का क्षेत्रफल माइनस त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल प्लस समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल। वृत्त का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर होता है और त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल theta upon three sixty pi r square होता है। थीटा हमारा बेटा समबाहु त्रिभुज है इसलिए सिक्सटी सिक्सटी हो जाएगा। ठीक है, सिक्सटी हो जाएगा थीटा। और समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल निकलता है रूट थ्री अपॉन फोर और भुजा का स्क्वायर, भुजा कितनी है बेटा हमारे पास बारह। ठीक है, तो जब आप यहाँ से वैल्यू पुट करेंगे तो आपका आंसर बहुत ही ईजिली निकल जाएगा। ठीक है, और आर हमारा पता है ना, आर बारह। चलिए आप एग्जाम्पल थ्री देखते हैं। एग्जाम्पल थ्री बेटा ये दिया हुआ है कि एक दौड़ने के लिए पथ है, ये पार्क में अर्धवृत्त, यहाँ पे दोनों में अर्धवृत्त है और ये आयत की शेप में बीच वाला हिस्सा। तो आपको निकालना पड़ेगा कि ये जो ब्लू उसमें है, देखिए पथ के इसमें बोला गया है तो ज्ञात कीजिए पथ के आंतरिक किनारों को, आंतरिक मतलब अंदर वाले हिस्से को। तो हम क्या करेंगे, एक बार बाहर वाले हिस्से में से मैं ये जो वाइट वाला हिस्सा है इसको मैं माइनस कर दूंगी तो मेरे को ब्लू वाला हिस्सा मिल जाएगा। कैसे करेंगे, उन दोनों की दूरी कितनी है सिक्सटी, हमें पथ का क्षेत्रफल भी निकालना है तो सब जोड़ना भी पड़ेगा। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, आर निकालेंगे। तो आर इसका साठ का आधा हो जाएगा, लंबाई हमें दे रखी है एक सौ छः दे रखी है, तो दूरी बेटा दूरी कैसे हो जाएगी, two L plus two into half into two pi r. ठीक है, टू पाई आर क्या होता है बेटा, वृत्त का परिमाप होता है ना। ठीक है, तो दो वृत्त है तो हाफ वृत्त है तो हाफ, ठीक है, तो इसलिए हमें एक बटे दो से गुणा कर दिया है। और दो अर्ध परि अर्ध परिमाप है, दो बार निकालना है तो इसलिए हमने दो से गुणा भी किया है। और लेंथ को डबल कर देंगे क्योंकि ये डबल है। ठीक है, यहाँ से आपका फॉर्म आंसर आ जाएगा। सेकंड में पूछा इस पूरे का एरिया निकालना है, तो पूरे का तो बहुत ईजी है। ये जो आयत बन रहा है हमारा, आयत ए ई जी एफ और एफ एच डी एफ, ये वाला, ठीक है बेटा, ये ये वाला आयत ब्लू वाला और ये ब्लू वाला आयत, इन दोनों को जोड़ेंगे, प्लस क्या जोड़ेंगे, ये ब्लू वाला जो अर, ये है अर्धवृत्त है, दोनों को जोड़ेंगे, चारों को जोड़ देंगे ना, ये देखिए इन दोनों का आयत जोड़ेंगे और बाह्य अर्धवृत्त का क्षेत्रफल और अंत अर्धवृत्त का, अंदर वाले का भी और बाहर वाले का भी जोड़ेंगे। वैल्यू पुट कर दीजिए, फॉर्मूला तो आपको पता ही है, तो आपका आंसर निकल जाएगा। चलिए क्वेश्चन करते हैं बेटा। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये चौदह सेंटीमीटर है, ये भी चौदह सेंटीमीटर है। ये जो ब्लू वाली साइड है, हमें इसका एरिया निकालना है। इसका एरिया कैसे निकाल सकते हैं, देखिए ये एक त्रिभुज बन गया, मैं त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाल लूँगी और ये बन गया एक अर्ध परिमाप, अर्ध परिमाप का भी क्षेत्रफल निकाल लूँगी, ठीक है। तो मैंने त्रिभुज और अर्ध परिमाप का क्षेत्रफल निकालने के बाद में मैं अगर इसको माइनस करती हूँ, त्रिखंड को माइनस कर देती हूँ, तो मेरे पास ये निकल जाएगा, है ना। तो हम यही करेंगे इसका आंसर, ठीक है। चलिए इसका आंसर देखते हैं बेटा। ये देखिए मैंने वही किया हुआ है। ये अगर आपका चौदह है, देखिए एक सेकेंड, ये आपका चौदह है, ये भी चौदह है, ठीक है। तो ये पाइथागोरस थ्योरम से हम ये कर्ण निकाल सकते हैं एसी। तो मैंने एसी निकाल लिया बेटा, मेरा एसी निकलेगा थ्री नाइन्टी टू, रूट करेंगे तो इसका आंसर आएगा फोर्टीन रूट टू, ठीक है। अब ये वाला जो हिस्सा है ये चौदह रूट टू है, लेकिन अगर मैं वृत्त बनाती हूँ, अर्ध परिमाप बनाती हूँ, तो त्रिज्या तो यहाँ से लेके यहाँ तक ऐसे बनेगी ना, ये तो इसकी आधी हो जाएगी, तो अर्ध परिमाप की त्रिज्या क्या हो जाएगी, आधी हो जाएगी, सात रूट टू हो जाएगी। बस अब त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल कैसे निकलता है, half into base into height, तो यही हो गया एक बटे दो चौदह गुणा चौदह। इसको जब आप सॉल्व करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा नाइन्टी एट। इसके बाद में जो ए डी सी वृत्तखंड है, त्रिज्यखंड है, उसका क्षेत्रफल निकलेगा theta upon three sixty pi r square, theta हमारा नाइन्टी हो जाएगा, ठीक है, नाइन्टी अपॉन थ्री सिक्सटी और वैल्यू ये बेटा यहाँ फोर्टीन है, ठीक है। जब आप सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा one fifty four centimetre square, ठीक है। अब अर्ध परिमाप का क्षेत्रफल कैसे निकलता है, पाई आर स्क्वायर का आधा कर देते हैं, तो यहाँ से जब आप वैल्यू पुट करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा वन फिफ्टी फोर। मैंने बहुत अच्छे से अभी आपको समझाया, मैं दोबारा समझा देती हूँ। अगर हम इस त्रिभुज के क्षेत्रफल को और इस अर्ध परिमाप के क्षेत्रफल को जोड़ देते हैं तो ये पूरा क्षेत्रफल निकल जाएगा, लेकिन मैं उसमें से इस वाले क्षेत्रफल को माइनस कर देती हूँ त्रिज्यखंड के क्षेत्रफल को, तो मुझे ये मिल जाएगा, ठीक है। तो इसलिए हम ये सब चीज़ें कर रहे हैं इसके लिए। अब देखिए कैसे निकलेगा छायांकित भाग का क्षेत्रफल, बेटा ये गलत है, ठीक है, इसको आप नोट मत करना। तो छायांकित भाग का क्षेत्रफल निकलेगा त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल प्लस अर्धवृत्त का क्षेत्रफल माइनस चतुर्थांश का क्षेत्रफल, क्वाड्रेंट है वो, ठीक है। तो ये था हमारा 98, 154, 154 माइनस हो गया, आपका आंसर आ जाएगा 98 सेंटीमीटर स्क्वायर। बेटा जो सेकंड क्वेश्चन है बहुत ईजी है, उन्होंने बोला है कि दो तीन वृत्त बनाए और उनके जो केंद्र है उनसे हमने एक त्रिभुज बनाया है जिसकी साइड चौदह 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 सेंटीमीटर दी हुई है, तो आपको इस वाले हिस्से का क्षेत्रफल निकालना है। तो ये कैसे निकलेगा, मैं अगर पूरे त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाल देती हूँ और उसमें से ये तीन त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल हटा देती हूँ तो मेरे पास बीच वाला हिस्सा बच जाएगा, तो हम वही करेंगे, ठीक है। पहले हम वृत्त का, ये देखिए छायांकित क्षेत्रफल कैसे निकलेगा, समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल माइनस तीन त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल। समबाहु वृत्त, समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल कैसे निकलता है, root three upon four A square, A square मतलब साइड का स्क्वायर, ए कितनी है हमारे पास चौदह, तो चौदह चौदह वैल्यू पुट करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा eighty four point seven seven.
अब हमारा क्या बचा? त्रिज्यखंड। बेटा त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल होता है theta upon three sixty pi r square, और तीन है हमारे पास इसलिए तीन से मैंने मल्टीप्लाई किया है। थीटा हमारा बेटा कितना हो जाएगा? सिक्सटी हो जाएगा, क्योंकि समबाहु त्रिभुज है तो sixty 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 value put करेंगे, आपका आंसर आएगा सेवेंटी सेवन। छायांकित भाग का निकालने के लिए मैंने बताया था पूरे त्रिभुज का क्षेत्रफल में से हम त्रिज्यखंड के क्षेत्रफल को माइनस कर देंगे तो हमारा आंसर आएगा seven point seven seven centimetre square. यहाँ आपकी वर्कशीट कंप्लीट होती है। I hope आपको अच्छे से समझ में आई हो। तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट।